हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों आज की वीडियो YouTube के relative को लेकर है। दोस्तों 100% प्रूफ के साथ बोल रहा हूँ, ये सेटिंग ना तो आज तक अपने YouTube पर देखी होगी और ना किसी, किसी ने आपको बताया होगा। 100% प्रूफ के साथ बोल रहा हूँ, आज तक इस सेटिंग्स के बारे में ना तो किसी ने बताया होगा ना तो आपने YouTube पर देखी होगी। तो दोस्तों क्या सेटिंग है और कैसे यूज करना, तो बने रहिए मेरी इस वीडियो के अंत तक। दोस्तों आज की वीडियो YouTube को लेकर दो सेटिंग्स बताऊंगा और दो सेटिंग इतनी खतरनाक होगी और तहलका मचा देंगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। दोस्तों आप मेरे YouTube चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरी वीडियो को लाइक करो और न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के बटन पर प्रेस करो ताकि मेरी आने वाली वीडियो को लिंक डायरेक्ट आपके mobile स्क्रीन पर हो। तो दोस्तों चलते हैं अपने YouTube पर। दोस्तों हमारा YouTube सोशल मीडिया का बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है जिससे हम छोटी से लेकर बड़ी जानकारी तक ले सकते हैं। दोस्तों जो सेटिंग मैं बताऊंगा आज तक आपने ना तो सुनी होगी और ना YouTube पर देखी होगी। जैसा कि दोस्तों मैं अपने YouTube पर आ चुका हूं। जैसे दोस्तों आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है कि ये एक मंथ पुरानी वीडियो है और ये छः साल पुरानी वीडियो है। ऐसा दोस्तों आप लोगों के सामने बहुत सारी वीडियो हैं, उसको देख सकते हो कि ये कितनी पुरानी वीडियो है। तो दोस्तों कभी आपने सुना है कि मेरे YouTube पर न्यू अपडेट की वीडियो आए? नहीं सुना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने YouTube पर न्यू अपडेट की वीडियो कैसे ला सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपना काम करना है कि हमें अपना YouTube अपडेट करना है। तो दोस्तों आप प्ले स्टोर से जाकर अपडेट कर, कर लेना, कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने YouTube पर न्यू अपडेट की वीडियो कैसे ला सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों के सामने ऊपर लिखा हुआ है ऑल के सामने पबजी स्मार्टफोन। सो दोस्तों हमें सबसे एंड में जाना है। एंड में जाने के बाद आप लोगों के सामने लिखा हुआ है रिसेंटली अपलोडेड, इस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने जो न्यू अपडेट की वीडियो होंगी आप लोगों के सामने आएंगी। जैसा कि एक दिन पुरानी वीडियो है, ये छः दिन पुरानी वीडियो है, ये अठारह घंटे पुरानी वीडियो है, ये दो दिन पुरानी वीडियो है, ये पाँच आवर पुरानी वीडियो है। तो दोस्तों ये आप अपने mobile पर कर सकते हो, इस सेटिंग का आप लुत्फ़ ले सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा ये मेरी फर्स्ट सेटिंग आपको बहुत पसंद आई होगी। तो दोस्तों चलते हैं अपने दूसरी सेटिंग्स के बारे में और इससे भी अच्छी सेटिंग होने वाली है। दोस्तों ये सेटिंग भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों जब आप अपनी फैमिली में किसी से या अपने फ्रेंड से फ़ोन लेते हो youtube चलाने के लिए तो आपने देखा होगा कि youtube के अंदर हम कोई भी वीडियो सर्च करते हैं तो उसकी हिस्ट्री आपके एप्लीकेशन में सेव हो जाती है। कोई भी देख सकता है कि आपने youtube पर क्या-क्या सर्च करके देखा है। इसी तरीके से आप अपने youtube पर कोई वीडियो देखते हैं तो उसकी भी हिस्ट्री आपकी एप्लीकेशन में सेव हो जाती है। जैसे कि मैंने आप बहुत सारी वीडियो देखी हैं तो उसकी हिस्ट्री और उसकी वीडियो मेरे एप्लीकेशन में सेव हो चुकी हैं। तो कोई भी बंदा आपके YouTube पर जाकर देख सकता है कि आपने कौन-कौन सी वीडियो देखी है और आप किस तरीके की वीडियो देखते हो। तो आपके बारे में आपकी फैमिली या फ्रेंड उन सबको पता चल जाता है कि आप YouTube पर किस टाइप की वीडियो देखते हो और इन, इन सब से आपको pareshani भी हो सकती है। तो आपके बारे में आपकी फैमिली या आपके फ्रेंड को पता चल जाता है कि आप YouTube पर किस टाइप की वीडियो देखते हो। तो इन चीज़ों से आपको pareshani भी हो सकती है, आपको शर्मिंदगी भी महसूस हो सकती है। लेकिन आप चाहते हो कि मैं YouTube पर कुछ भी देखूं या कुछ भी सर्च करूं तो मेरी पूरी हिस्ट्री रिमूव हो जाए और मेरी एप्लीकेशन में कुछ भी सेव ना हो। तो उसके लिए हमें अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके लोगों के सामने बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं। तो हमें सबसे पहले हमें अपनी सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग करने के बाद आप लोगों के सामने फिर बहुत सारे ऑप्शन आ गए। तो सबसे पहले हमें करना है हिस्ट्री एंड प्राइवेसी पर क्लिक। इस पर क्लिक किया, आपके सामने clear watch history, clear search history, pause watch history, pause search history. तो हमें क्या करना है, क्लियर वॉच हिस्ट्री पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्लियर वॉच हिस्ट्री पर ओके करना है। फिर नीचे सेकंड नंबर पर लिखा हुआ क्लियर सर्च हिस्ट्री, जो हम अपनी वीडियो सर्च करते हैं तो वो इन चीज़ों को क्लियर कर देगा। और नीचे लिखा हुआ पॉज वॉच हिस्ट्री, इस पर भी हमें ओके करना है, पॉज करना है। और इसको नीचे लिखा है पॉज सर्च हिस्ट्री, इस पर भी हमें पॉज करना है। तो दोस्तों देख सकते हो हमने अपनी परमिशन को सबको अलाउ कर दिया है। हम जाके देखते हैं कि हमारी जो हम वीडियो देखते हैं, सर्च करते हैं तो हमारी एप्लीकेशन में सेव होती है या नहीं। तो आप लोगों के सामने देखो, मैंने बहुत सारी वीडियो देखी, सर्च की, लेकिन हमारी एप्लीकेशन में कोई भी वीडियो सेव नहीं हुई और जितनी भी हमने वीडियो देखेंगे वो हमारी एप्लीकेशन में सेव नहीं होगी। तो दोस्तों ये थी मेरी एक छोटी सी वीडियो। तो प्लीज़ मेरी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और ये setinge का भी आप आनंद ले सकते हो। तो प्लीज़ ये वीडियो अपने फ्रेंड में शेयर करो प्लीज़ प्लीज़, और कमेंट्स करके आप ज़रूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं हम इससे भी अच्छी वीडियो के बारे में।